सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GURUJI WORLD exam study platform में। दोस्तों, अभी हाल ही में आपका रूस और यूक्रेन के बीच चल रहा विवाद काफ़ी चर्चा में है। इसी को ध्यान में रखते हुए ये जीके की क्विज आपके लिए लाई गई है, जिसमें कि आपको पता चलेगा रूस और यूक्रेन से जुड़ी कुछ रोचक जानकारियाँ। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न देखिए दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? यूक्रेन, रूस, जापान या फिर अमेरिका? तो दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो सबसे बड़ा देश आपका है रूस। रूस आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है, जो कि यूरोप और एशिया महाद्वीप दोनों में फैला हुआ है। दोस्तों, रूस की सीमा जो है ये कुल चौदह देशों के साथ लगती है और जनसंख्या की दृष्टि से ये विश्व का नौवां सबसे बड़ा देश है। वहीं बात करें इसकी राजधानी की तो इसकी राजधानी मॉस्को है, जो कि आपकी यूरोप महाद्वीप में स्थित है। तो दोस्तों, इसलिए रूस जो है ये आपका विश्व के सबसे ताकतवर देशों में से एक है। अगला प्रश्न लेंगे हम लोग दोस्तों। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, रूस की राजधानी क्या है? संगार, कीव, टोक्यो या फिर मॉस्को? तो दोस्तों, बात करें रूस की राजधानी की तो रूस की राजधानी आपकी मॉस्को है। डी आंसर आपका यहाँ पे सही होगा। मॉस्को जो कि यूरोप महाद्वीप में स्थित है, ये आपकी रूस की राजधानी है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? तंगानिका झील, वोस्तोक झील, बैकाल झील या फिर सुपीरियर झील? दोस्तों, अगर बात करें विश्व की सबसे गहरी झील की तो आपकी बैकाल झील जो है ये विश्व की सबसे गहरी और प्राचीन झील है और रूस के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये रूस में ही स्थित है। सबसे बड़ी झील आपकी कहाँ स्थित है? रूस में स्थित है। सी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग दोस्तों। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? तो दोस्तों, विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग जो है ये भी आपका रूस में स्थित है, जो कि आपका ट्रांस साइबेरियन रेलवे के नाम से जाना जाता है। ए आंसर आपका यहाँ पे सही होगा। ट्रांस साइबेरियन रेलवे जो है ये साइबेरिया में स्थित है, जो कि रूस में है, और इसकी कुल लंबाई जो है 9438 किलोमीटर है। 9438 किलोमीटर इसकी लंबाई है और ये विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग है। अगला प्रश्न लेंगे दोस्तों हम लोग। अगला प्रश्न है, ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्रीमिया देश किस देश का हिस्सा है? यूक्रेन का, रूस का, जापान का या फिर अमेरिका का? तो दोस्तों बात करें क्रीमिया देश की तो ये भी आपका एक तरह से विवाद का हिस्सा है। रूस और यूक्रेन के बीच जो विवाद चल रहा है, ये क्रीमिया देश भी उसका एक हिस्सा है, क्योंकि दोस्तों क्रीमिया जो था ये पहले आपका यूक्रेन का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन बाद में 2014 में इसका विलय जो है रूस ने अपने में कर लिया। तो अभी जो है ये करंट में रूस का हिस्सा है। बी आंसर आपका यहाँ पे सही होगा। इसीलिए दोस्तों क्रीमिया भी आपका एक तरीके से यहाँ पर विवाद का हिस्सा है रूस और यूक्रेन के बीच। अगला प्रश्न लेंगे दोस्तों हम लोग। अगला प्रश्न है, यूक्रेन की राजधानी क्या है? यूक्रेन जिसका विवाद चल रहा है रूस के साथ, उसकी राजधानी क्या है? संगार, कीव, टोक्यो या फिर मॉस्को? तो दोस्तों बात करें यूक्रेन की राजधानी की तो कीव जो है ये आपकी यूक्रेन की राजधानी है। बी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों हम लोग। अगला प्रश्न है, देखिए रूस के राष्ट्रपति का क्या नाम है? रूस के राष्ट्रपति कौन है? Jair Bolsonaro, Scott Morrison, Vladimir Putin या फिर सिरिल रामाफोसा। तो दोस्तों बात करें रूस के राष्ट्रपति की तो व्लादिमीर पुतिन जो है ये रूस के राष्ट्रपति हैं करंट में। सी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग दोस्तों। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, यूक्रेन के राष्ट्रपति का क्या नाम है? दोस्तों बात करें यूक्रेन के राष्ट्रपति की तो इनका नाम वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की है। सी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की जो हैं ये करंट में यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये आपके एग्जाम में भी आ सकता है। नाटो का पूरा नाम क्या है? नाटो, तो नाटो का दोस्तों पूरा नाम जो है ये आपका नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है। नाटो क्या है इसके बारे में भी जान लेते हैं दोस्तों। नाटो एक सैन्य गठबंधन है जिसकी स्थापना आपकी 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। उन्नीस सौ उनचास में 4 अप्रैल में इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय जो है ये बेल्जियम में है नाटो का। इसके बारे में आगे जानेंगे हम लोग दोस्तों। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। नाटो में कुल कितने देश होते हैं? 28, 29, 30 या 27? सही आंसर की बात करें तो दोस्तों नाटो में करंट में आपके 30 देश सम्मिलित हैं। सी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बारे में जान लेते हैं दोस्तों। नाटो एक सैन्य गठबंधन होता है जिसमें कि आपके यहाँ पे 30 देश शामिल हैं। इसका मतलब ये होता है इन तीसों देशों में अगर किसी भी एक देश पर कोई अन्य देश हमला कर देता है तो ये तीसों देश एक साथ आ जाते हैं और इनकी पूरी सैन्य ताकत एक साथ मिलकर उस देश पर हमला कर देती है। तो दोस्तों नाटो जो है ये आपका एक तरीके से सैन्य गठबंधन है जिसमें कुल 30 देश शामिल हैं। अगला प्रश्न लेंगे हम लोग दोस्तों। अगला प्रश्न भी काफी महत्वपूर्ण है। रूस की सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? डॉन, वोल्गा, राइस या फिर अंगारा? तो दोस्तों बात करें रूस की सबसे महत्वपूर्ण नदी की तो वोल्गा नदी जो है ये रूस की सबसे महत्वपूर्ण नदी है जो कि आपका यूरोपीय महाद्वीप में स्थित है। और दोस्तों ये एक तरीके से महत्वपूर्ण जल मार्ग भी है रूस के लिए, इसीलिए रूस के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? वोल्गा नदी है। अगला प्रश्न लेंगे हम लोग दोस्तों। अगला प्रश्न है, रूस की सीमा कितने देशों के साथ लगती है? 18, 16, 14 या 13?
तो दोस्तों बात करिए रूस की सीमा कितने देशों के साथ लगती है, तो कुल चौदह ऐसे देश हैं जिनके साथ रूस की सीमा लगती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा आप। अगला प्रश्न लेंगे हम लोग दोस्तों, अगला प्रश्न भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नाटो में कौन सा देश शामिल नहीं है? ब्रिटेन, अमेरिका, जर्मनी या फिर यूक्रेन? तो दोस्तों बात करें नाटो में कौन सा देश नहीं शामिल है अभी, तो दोस्तों यूक्रेन अभी नाटो में शामिल नहीं हुआ है। अन्य तीस देश जो हैं ये नाटो में शामिल हैं और रशिया ये नहीं चाहता है कि यूक्रेन नाटो में शामिल हो। तो दोस्तों डी आंसर आपका यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, कौन सा देश एशिया और यूरोप दोनों महाद्वीपों में फैला हुआ है? ब्रिटेन, अमेरिका, जर्मनी या फिर रूस? तो दोस्तों अभी मैंने आपको बताया ही, रूस जो है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है विश्व का और ये एशिया और यूरोप दोनों महाद्वीपों में फैला हुआ है। डी आंसर आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं दोस्तों हम लोग, रूस की करेंसी क्या है? तो रूस की करेंसी की बात करें तो रूबल जो है ये रूस की करेंसी है। डी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, रूबल आपके रूस की करेंसी है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न भी काफी महत्वपूर्ण है। मिग फाइटर सीरीज कौन बनाता है? यूक्रेन, रूस, जापान या फिर अमेरिका? तो दोस्तों बात करें मिग फाइटर सीरीज की तो ये रूस बनाता है। बी आंसर आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जीके के रूस और यूक्रेन से संबंधित। I hope आपको पसंद आए होंगे। पसंद आया है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। Thank you.